गर्यबंद जिलापंचायद की कारेश यहली हमेशा की तरहे एक बार फिर से सवालों के घेरे में आ गया है दो साल पहले ततकालियन जिलापंचायद सीओ द्वारा एपल बेर उगाने के नाम पर 83 लाख रुपए की बंदरबाद के कारण सवालों के घेरे में आई थी और अब वर्तमान सीओ द्वारा मामले के जाज़ में देल्शक्ती नहीं लेने के कारण एक बार फिर से सवालों के घेरे में है वैसे तो किसी भी घ्राम पंचायद को अधिक्तम 20 लाख रुपए तक के सरकारी कारियों में एजन्सी बनाया जा सकता है मगर गरिया बंद में दो साल पहले ततकालिन जिला पंचायद सीओ ने गाउं के 48 एकर दमीन पर एक करोड 33 लाख रुपए के लागत से 12,000 एपल बेर उगाने के देवभोग के बीरी घाट पंचायद को अजन्सी बना लिया था जिसमें 83 लाख रुपए खज़ किये गए थे जिसमें 36 लाख रुपए की गोबर खाद और मिठी का बिल भी शामिल है जो साथ कुंदर के आज पास तार है और उसका अजना आज़र देगे तो जादा जादा बहरागा थे बीज लाख के अंचे अंदर गर्डर में तो कुरा टूटर साम गए समगरी के कोई रिकार नहीं है तो आप तो क्रियानन एजनसी थे तो वहां के वह लोग भी नियुगे हैं जीला पंचे दवा ले लिए थे तो मत्यूल आपके दवाए जाता ही थी सियासतर लाग के लग मत्यूले आपका दारा कि जाती थी राईड़े हैं बैलाइकर ब्लॉक के लिए